ख़वर रामगर के पतरातू से है जहाँ पर पुलिस को बड़ी सफलता मिली है आपको बता दे कि पांडे गिरों के शक्रिय सदस असोक महतों को पुलिस ने गिरफतार किया हुए असोक महतों के पास से 25,000 नगद और एक पिस्टल भी बनामद किया गया है आपको बता दें कि असोक महतों के घर से एक देशी कटा और गोली भी पनामद की गई है वहीं हरदेव कंस्ट्रक्शन गोली बारी का यह आरूपी बताया जा रहा है वहीं कई दिनों से पुलिस को इसकी तलास थी तो देखिए इस बक्त की सबसे बड़ी ख़बर की रामगर के पतरातू में प पुरी हुई और पतरातू में पुलिस को बड़ी सफलता मिली आपको बदा दे कि पांडे गिरोह का एक सक्रिय सदस था जिसका नाम असोक कुमार महतों बताया जा रहा है उसे पुलिस ने गिरफतार कर लिया और साथी 25,000 नगद और पिश्टल और गोली भी साथ में बराम के पतरातू में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है और पुलिस को कई दिनों से पांडे गिरोह के सदस की तलास थी के पास एक वेक्ति खड़ा था जो असोक महतों के नाम से जाने जाते हैं और वो इसको यह पांडे गिरोह का शक्रिय सदस हैं और हम लोग इसकी तलास भी कर रहे थे और वो संजोग से मिले तो हुआ थाना के सभी प्रादिकारी पत्रातू थाना प्रफारी बता दिए पख करने के पिस्टल और चार रॉंड गोली और रंगदारी का लिया वह पचीस हजार रुक रहे उनके ब्रामत हुआ खैरा महांजी द्वार के पास एक वेक्ति खड़ा था जो असोक महतों के नाम से जाने जाते हैं और वो इसको यह पांडे गिरोह का सक्रिय सदस हैं और हम ल के बाद उनके कमर से में ही एक देशी पिस्टल और चार रॉंड गोली और रंगदारी का लिया वह पचीस हजार रुक रहा हुआ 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 है और इसी ख़बर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सायोगी सुमीत जुड़े हुए सुमीत पूरी जानकारी मताइए क्योंकि आज पुलिस को बड़ी सफलता मिली है और जो पांडे गिरों का सदस था उसको गिरफतार किया है पांडे गिरों के सक्रिश सदस से है असोग मातो इस दो मने पर पूरु में भी एक कंपनी पर गोली बारी हुआ था जिसमें यह सामील था पुलिस लगाता असोग मातो गिरफतार किया गया उसके साथ कि क्या क्या चीजें और भी पुलिस ने जप्त किया है असोग मातो कि गिफतारी समय में फिश्ट्वेल जप्त हुआ वही घाट से एक देशी कट्टा और दो गोली मोबाइल 25,000 पर नगत जप्त किया गया है चलिए पूरी जान सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन न्यूस लवन भारत सच है तू दिखेगा